हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे technique of work measurement. Work measure की टेक्निक्स क्या क्या हैं, यानी कि हर वेरियस टेक्निक जो कि वर्क Measurement के लिए रिक्वायर्ड होती हैं। तो सबसे पहले टेक्निक है Time Study। Time Study की जाती है by the Stop Watch technique के द्वारा। नेक्स्ट है synthesis from the standard data, यानी कि स्टैंडर्ड डाटा के साथ सिंथेसिस करना, वर्क सैम्पलिंग करना, analytical estimating, predetermined motion time study, यानी कि, ए, मोशन Time Study को प्री डिटरमाइन करना। तो ये जितनी भी टेक्निक्स हैं, Time Study, वर्क सैम्पलिंग, सभी का डायरेक्टली ऑब्जर्व कर सकते हैं, यानी कि जो काम हो रहा है सभी को डायरेक्टली ऑब्जर्व करके निकाला जाता है। यानी कि बाकी की जो टेक्निक हो गई, अ, जैसे कि उनको किया जाता है based on the analytically, analytically इसको मेजर किया जाता है, इसको टेक्निक को स्टडीज़ किया जाता है। तो आज हम Time Studies की जो भी टेक्निक्स हैं उनको डिस्कस करेंगे। Time Study, ए, क्या होती है पहले तो वही देख लेते हैं क्या होती है। Time Study में क्या क्या, Time Study is a work measurement technique, यानी कि पहली बात यानी कि वर्क Measurement की एक टेक्निक है, क्योंकि ये टेक्निक ही हम डिस्कस कर रहे हैं वर्क Measurement के लिए। ये किस लिए होती है, for the recording the time and rate of working of, uh, the element of specified job carried out under specified condition, यानी कि रिकॉर्ड करने के लिए टाइम, कितना टाइम लगेगा, किस रेट से हो रही हैं, ऑफ द जो भी, जो भी एलिमेंट्स काम कर रहे हैं किसी पर्टिकुलर जॉब को एंड स्पेसिफाइड कंडीशन में करने के लिए कितना टाइम लगेगा और किस रेट से वो हो रही हैं, टाइम को रिकॉर्ड करने के लिए। देन उसको एनालाइज, देन उसको एनालाइज करने के लिए जो भी डाटा है, जो भी मिला है, नेसेसरी टाइम जो मिला है किसी जॉब को करने के लिए, ताकि उसको एनालिसिस करे जाए, उसको एनालिसिस करने के लिए, जिसकी वजह से एनालिसिस करेंगे तभी तो एक डिफाइंड लेवल ऑफ परफॉर्मेंस, अ, पता होगा, यानी कि एक पर्टिकुलर जॉब के लिए परफॉर्मेंस लेवल क्या है उसको आइडेंटिफाई करने के लिए एनालिसिस करना। एक तो Time Study के द्वारा हम टाइम को कैलकुलेट करते हैं किसी, अ, जॉब को करने के लिए कितना टाइम लगता है, अ, जो कि स्पेसिफाइड जॉब होती है स्पेसिफिक कंडीशंस के लिए कितना टाइम लगता है। देन उसको एनालाइज किया जाता है जो भी टाइम, अ, नेसेसरी होता है एक परफॉर्मेंस के निकालने के लिए कितना परफॉर्मेंस होगा। Then uses of the Time Study, क्या क्या यूजेस हैं Time Study के। It is useful to determine the standard time for various operation which help in fixing wage and incentive, यानी कि, अ, पर्टिकुलरली ऑपरेशन का क्या स्टैंडर्ड टाइम है उसको निकालने के लिए यूज़ किया जाता है, जिसकी वजह से वेज एंड इंसेंटिव को फिक्स किया जाता है। यूजफुल होता है एस्टिमेट करने के लिए accurate cost of the product, यानी कि किसी को, को प्रोडक्ट की एस्टिमेट करने के लिए कितनी कॉस्ट लगेगी, रिक्वायरमेंट होती है। हेल्प करता है प्रोडक्शन को कंट्रोल करने के लिए। नेक्स्ट से क्या है, हेल्प करता है in predicting accurately as to when the work is to be completed and hence customer can be promised to take delivery on a fixed date. यानी कि इस टाइम पता लगेगा हमें एक जॉब का, then number of job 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 का भी पता लग जाएगा कि कितने टाइम में पूरी हो जाएगी, यानी कि कितना पर्टिकुलरली इतनी जॉब यानी कि इतना काम हमारा कितना टाइम में हो जाएगा हमें पता होगा, जिसकी वजह से हम कस्टमर या जो भी हमारा जो भी है उनको हम प्रोमिस कर सकते हैं कि इतना टाइम में हम आपको दे सकते हैं, यानी कि डिलीवरी डेट या फिक्स डेट करने के लिए भी यूज़ किया जाता है। Using the time study technique it can be found that how much machine and operator can run, यानी कि हमें ये भी पता होता है कि कितनी मशीन की रिक्वायरमेंट होगी और कितनी ऑपरेटर की रिक्वायरमेंट होगी किसी पर्टिकुलर जॉब को पूरा करने के लिए, कितने नंबर ऑफ जॉब को पूरा करने के लिए। तो Time Study इक्विपमेंट्स क्या-क्या होते हैं? The equipments use to carry out time study belonging to two group, दो ग्रुप में डिवाइड किया जाता है। पहला ग्रुप रिप्रेजेंट करता है Time Study इक्विपमेंट जो कि यूज़ करे जाते हैं एट द साइट, साइट पे ही यूज़ करे जाते हैं ऐसे इक्विपमेंट्स, जैसे कि Stop watch हो गई, जहाँ पे काम हो रहा वहीं पे यूज़ करे जाएँगे, जैसे कि Stop watch हो गई, इस एक स्टडी बोर्ड हो गया, Time Study Form हो गई। और सेकंड ग्रुप रिप्रेजेंट करता है वो इक्विपमेंट जो कि यूज़ करे जाते हैं as the supplementary and not used carried by the site, यानी सप्लीमेंट्री की तरह यूज़ करे जाते हैं, साइट पे डायरेक्टली यूज़ नहीं किए जाते हैं। ऐसे इक्विपमेंट्स क्या हो गए, a small calculator, reliable clock या second hand, set of measuring instrument जैसे कि टैप हो गया, steel rule, spring balance, micrometer, tachometer, ये सभी क्या है यूज़ किए जाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम डिस्कस करेंगे Stop watch. Stop watch एक प्रिंसिपल डिवाइसेस होता है जो कि मेजर करता है time accurately taken by an operator to complete a job, यानी कि Stop watch के द्वारा एक मतलब हम कैलकुलेट कर सकते हैं, टाइम को मेज़र कर सकते हैं, एक्यूरेट टाइम कितना लगेगा कोई काम ऑपरेटर किसी जॉब को पूरा कर रहा है तो। ये कंटिन्यूसली रन करता है for half and half an hour to one hour and record time by its small hand, यानी कि जो Stop watch होती है आप लोगों ने सभी ने देखा होगा, तो इसको हाफ एंड या फिर वन आवर के लिए भी चलाया जा सकता है लगातार, जो कि स्मॉल हैंड है वहाँ पे टाइम को रिकॉर्ड करता है। एक रिवोल्यूशन जो कि बिग हैंड का हो जाएगा ऑन अ Stop watch, इस तरीके से वो क्या दिखाता है, सेकंड इन रिकॉर्ड करता है एक मिनट, यानी कि एक जो बिग हैंड जो होती है बड़ी सुई जो होती है, एक रिवोल्यूशन जो करेगी बड़ी सुई तो उसकी वजह से क्या होगा जो एक मिनट हो जाएगी, जो कि स्केल कवर करता है एक मिनट को, उसको कैलिब्रेट करा जाता है in a interval of one by hundred of the minute. यानी कि जो भी स्केल कवर करता है एक मिनट को, उसको इतना कैलिब्रेट किया जाता है one by hundred of the minute, यानी कि इतना एक्यूरेटली ये होता है, ठीक है। जैसे कि Stop watch होती है, ये स्लाइड हो गई, ये वाइंडिंग नॉब्स हो गई, ठीक है, और ये हैंड्स हो गई, ठीक है, big hand and small hand, ये रोटेट करती रहती है। जैसे ही इसका एक चक्कर लगता है तो इसका मतलब क्या है, एक मिनट पूरा हो गया, जिसकी वजह से कितना मिनट हो गया वो सब कैलकुलेट होता रहता है। Stop watch की अलग अलग टाइप्स होते हैं, जैसे कि non fly back stop watch, fly back stop watch, split hand stop watch. तो ये इतने टाइप की Stop watch को भी अलग अलग टाइप की Stop watch है, उनको यूज़ करा जाता है, किस तरीके से उनका यूज़ है, क्या रिकॉर्डिंग जो भी है डाटा उनके द्वारा। जैसे कि non fly back stop watch को यूज़ करा जाता है कंटिन्यूस टाइमिंग के लिए, लगातार टाइमिंग टाइमिंग को कंटिन्यूसली रिकॉर्ड करना है तो non fly back stop watch use करी जाती है। इसमें कैसे काम करती है ये, पहले प्रेस करेंगे वाइंडिंग नोब, यानी कि जो ऊपर वाली जो वाइंडिंग नोब होती है उसको स्टार्ट करने के लिए प्रेस किया जाता है, उसको दबाया जाता है, और उसके बाद the watch and the long hand start moving, long hand है वो मूविंग करना शुरू यानी कि रोटेट करना स्टार्ट हो जाती है। Second pressing of winding knob stop the long hand and time may be recording, यानी कि जो भी दोबारा से अगर प्रेस कर दिया हमने वाइंडिंग नोब को, क्या होगा, लॉन्ग हैंड है वो रुक जाएगी और टाइम को टाइम रिकॉर्ड हो जाएगा। फिर उसके बाद तीसरी बार अगर प्रेस करेंगे वाइंडिंग नॉब को, दोबारा से जो भी जो भी हैंड्स है वो जीरो पोजीशन पे आ जाएगा। तो इस तरीके से हमें कंटिन्यूसली टाइम को रिकॉर्ड करने के लिए यूज़ करते हैं non fly back stop watch. Then उसके बाद जब भी टाइम होता है दो एक्टिविटीज़ का रिकॉर्ड किया जाता है और then उसके बाद सेकंड एक्टिविटी शुरू हो जाती है इमीडिएटली आफ्टर द फर्स्ट. तो इस तरीके से non fly back stop watch does not work well because it involves stopping the stop watch at the end of the first activity. इसमें क्या है, कंटिन्यूसली काम नहीं होता है, इसमें एक बार काम हो गया then उसके बाद सेकंड जॉब के लिए, सेकंड काम के लिए दोबारा से हमें प्रेस करना होता है वाइंडिंग नॉब को। जो रिकॉर्डिंग टाइम है then उसको प्रेस करता है नॉब को दोबारा से वापस जीरो पोजीशन पे आने के लिए, यानी कि उसको कई बार प्रेस करना पड़ता है जिसकी वजह से टाइम लग जाता है, यानी कि दूसरी एक्टिविटीज़ को पूरा करने के लिए, यानी कि second activity immediately after the first activity के नहीं होती। तो ऐसी एक्टिविटीज जहाँ पे पहली एक्टिविटी ख़त्म हुई है देन दूसरी एक्टिविटी के लिए टाइम रिकॉर्ड करना है, तो उसके लिए fly back stop watch use करी जाती है। फ्लाई बैक Stop watch क्या होती है, जो कि वॉच स्टार्ट होती है और स्टॉप होती है है स्लाइड की हेल्प से, स्लाइड की हेल्प से स्टार्ट होती है। इसमें क्या किया जाता है, प्रेस किया जाता है वाइंडिंग नॉब को जीरो पोजीशन पे लेके आने के लिए, बट यानी कि do not stop, यानी कि स्टॉप नहीं होती है, यानी कि शुरू, यानी कि स्टार्ट, यानी कि काम करती रहती है, मूविंग फॉरवर्ड अगेन अगेन, यानी कि आगे आगे अपना काम करती रहती है। Split hand stop watch एक, एक हाईएस्ट एक्यूरेटली काम करती है रिकॉर्ड करने के लिए टाइम ऑफ the to, यानी कि दो एक्टिविटीज़ के बीच का जो टाइम होता है। जब भी second activity immediately start of the first, यानी कि दूसरी एक्टिविटी इमीडिएटली एकदम सही पहली एक्टिविटी के बाद शुरू हो जाएगी। स्प्लिट हैंड एक ये एक्यूरेसी के साथ में रिजल्ट देगी। जब यानी कि वन एक्टिविटी कंप्लीट हो गई, then pressing the winding knob stop करेंगे वन हैंड को, so the observer may record the time accurately by the second hand keep moving. Then उसको ऑब्जर्वर है, मतलब एक बार कर दिया देन वो चलता रहेगा, अपना काम करती रहेगी, लेकिन जो भी ऑब्जर्वर है टाइम को रिकॉर्ड कर सकता है। जब भी रीडिंग लेगा तो सेकंड प्रेस कर देगा वाइंडिंग नॉब, तो रीस्टार्ट करेगा स्टॉप बार को, and two hands go together, वो अपना काम वही करती रहेंगी, ठीक है। तो इस तरीके से वो रिकॉर्ड करने, यानी कि वो चलती रहती हैं, वो रिकॉर्ड करना ईजी होता है। नेक्स्ट जो है Time Study board, ये एक जो टेक्निक है, इसमें क्या किया जाता है, लाइट फ्लैट बोर्ड यूज़ करा जाता है जो कि प्लाईवुड या प्लास्टिक शीट का बना होता है। जो साइज है बोर्ड का वो लार्ज होता है। Then the time study form जो कि इसको होल्ड करके रखती है। इसमें क्या है, प्रिसीजन होता है होल्ड करने के लिए, स्टॉप करने के लिए जो वॉच को, यानी कि इसमें इस तरीके से होता है जो वॉच को होल्ड कर दे उसको प्रो, प्रो, यानी कि इसको कन्वीनियंट एंड इजी पोजीशन पे होल्ड करने की प्रोविज़न इसमें होता है। तो time study form is held in a position with the help of spring loaded clip, यानी कि इसको स्प्रिंग लोडेड क्लिप के द्वारा स्प्रिंग से क्लिप है उसको दोबारा इसको हैंग किया जाता है, हेल्ड किया जाता है। टिपिकली Time Study board इस तरीके से होता है, यानी कि Time Study board इस तरीके से होता है। ये Stop watch है, यहाँ पे टाइम को रिकॉर्ड किया जाता है, ठीक है। General पर्पज़ के लिए है ये, ये इस तरीके से टाइम अलग अलग टाइप्स के लिए है, यानी कि study board for short cycle form के लिए यहाँ पे Stop watch है, Short cycle के लिए यहाँ पे इस तरीके से Time Study board ये अलग अलग होता है। Time study form क्या होती है, these are the pre design printed form होती है स्टैंडर्ड साइज की, यानी कि पहले से ही डिज़ाइन एक प्रिंटेड Form होती है स्टैंडर्ड साइज की, जो कि रिकॉर्ड करती हैं एक रिलेवेंट ऑब्जर्वेशंस को। ये जो डिज़ाइन होता है इसमें इस तरीके से होता है कि ऑटोमेटिकली इंश्योर करता है कि जो रीडिंग होती है इम्पोर्टेंट डाटा की उनको रिकॉर्ड करता है। दो टाइप के Time study form को यूज़ करा जाता है। पहला तो इंक्लूड होता है ऐसा कि Form जिसमें कि रिकॉर्ड करना observation by fitting them on a time study board conveniently, and second type में क्या होता है, इंक्लूड होता है वैसी Form जो कि यूज़ करी जाती है in a time study office में after the recording the data in a first type of the form, यानी कि पहला जो डाटा है वो रिकॉर्ड करने के बाद then first type of the form में यूज़ कर जाता है। टिपिकली जो layout है General पर्पज जो कि शीट के लिए जो होता है डायग्राम्स के द्वारा हम समझेंगे किस तरीके से लेआउट होता है General purpose और continuation sheet के लिए Short cycle form में। तो सबसे पहला टाइम स्टडीज जो शीट होती है कैसे बनाई जाती है, डिपार्टमेंट लिखा होता है सबसे ऊपर, स्टडी नंबर, शीट नंबर जो भी है सभी लिखा होता है, कौन सा ऑपरेशन है, मैटर नंबर्स लिखे जो होते हैं, पार्ट या मशीन नंबर लिखे होते हैं, टूल और गेजेस कौन से रिक्वायर्ड होते हैं, सब कुछ लिखा होता है टेबल की Form में। टाइम ऑन ऑन ऑफ का कब क्या रहेगा, इलेप्स टाइम क्या रहेगा, ऑपरेटिव या क्लॉक नंबर क्या रहेगा, ठीक है। Then product या part number, drawing number, quality क्या है, मटेरियल नंबर, सभी चीज़ों का नंबर्स एक टाइम जो कि time study top sheet है उस पर इस तरीके से ऊपर लिखा होगा। Then किसने स्टडी करा है, डेट किस डेट को करा है और फिर चेक किसने किया है। तो इस तरीके से स्केच किया जाता है जो भी वर्क प्लेस लेआउट पे, ताकि जो भी शीट को इस तरीके से अटैच किया जाता है जहाँ पे भी काम हो रहा है। Then उसके बाद जो ये यहाँ पे जो कॉलम्स दिए गए हैं इसमें क्या किया जाता है, एलिमेंट डिस्क्रिप्शन कितना, कौन से एलिमेंट्स उसके बारे में। Then ये कुछ शॉर्ट में है, ये क्या होते हैं देखो, यानी कि ये एलिमेंट के R W R S T and B T क्या होता है यहाँ पे लिखा हुआ है ये सब चीज़ों का, यानी कि जो बी टी क्या है बेसिक टाइम, एस टी क्या है subtracted time, W R watch reading, then R is the rating, ठीक है, R is the rating rating then W R is the watch reading, ठीक है, यानी कि रेटिंग क्या है, वॉच रीडिंग क्या है, स्टैंडर्ड टाइम क्या है और बेसिक टाइम क्या है, इस तरीके से इसको कैलकुलेट करा जाता है। Then इसके बाद यानी कि पहले करके then उसके बाद जो भी एलिमेंट्स है उनका इस तरीके से किया जाता है, ये सब सेम ही है, ठीक है, क्योंकि इजी रहेगा, मतलब यहाँ पे कंप्लीट हो गया then यहाँ से शुरू कर देंगे एलिमेंट्स का जो भी टाइम लगेगा, तो इस तरीके से बनाया जाता है। Typical layout general purpose time study top sheet है ये। Then आता है time study continuation sheet, इसमें क्या किया जाता है कंटिन्यूशन में, मतलब वही है, मतलब इस तरीके से कंप्लीट जितना चलता रहता है वो चलता रहता है बनाया जाता है, ठीक है, यानी कि General purpose continuation sheet है, यानी कि वही है, उसको कंटिन्यूसली किया जाता है। Then उसके बाद short cycle time study form क्या होता है, इसमें कैसे बनाया जाता है, पहले डिपार्टमेंट जो होता है कहाँ कौन सा डिपार्टमेंट बना रहा है, सेक्शन कहाँ पे यूज़ हो रहा है, then operation कौन सा है, मशीन या पार्ट नेम नंबर क्या है, नेम क्या है, टूल और गेजेस के बारे में जो भी डिस्क्रिप्शन है, नंबर वगैरह जो भी क्या है सभी होता है यहाँ पे। प्रोडक्ट या पार्ट नंबर जो भी रहता है, ड्राइंग नंबर क्या रहेगा, क्वालिटी कौन सी रिक्वायरमेंट उसका पर्टिकुलर कोई होगा, मतलब क्वालिटी से रिलेटेड कुछ नंबर्स होंगे, then material number होगा, वर्किंग कंडीशंस कुछ होंगी, स्टडी नंबर या शीट नंबर जो भी है। तो इस तरीके से ये सब का पहले ही डिफाइन होगा किसके लिए हम कर रहे हैं, ताकि जो भी डाटा आया है कैलकुलेटेड उसको समझने के लिए, ऑब्जर्वेशन के लिए, एनालिसिस करने के लिए इजी रहे। Then time on off क्या रहेगा, इलेप्स टाइम क्या रहेगा, ऑपरेटिव या क्लॉक नंबर क्या है, स्टडीज किसने करी है, किस तारीख को करी है, डेट या चेक किस यानी कि किसने करा है। तो इसमें क्या है, जो भी एलिमेंट्स हैं उसके नंबर्स होते हैं, किस एलिमेंट्स यानी कि नंबर के द्वारा डिटर्न किया जाता है।
देन एलिमेंट का डिस्क्रिप्शन, देन ऑब्जर्व टाइम, यानी कि एक एक जॉब को करने के लिए कितनी बार हमने ऑब्जर्वेशन लिया है। देन टोटल जो कि ऑपरेटिंग टाइम है, ऑब्जर्व टाइम है, देन उसका यानी कि टोटल टाइम का एवरेज निकाल लेंगे। फिर उसके बाद रेटिंग क्या रहेगी, देन उसके बाद जो बेसिक टाइम है उसको निकाल लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से निकाला जाता है layout of typical short cycle time study के लिए। देन ये क्या है, layout of typical time study summary sheet. Summary sheet बनाई जाती है क्योंकि इतना सब हो जाता है, देन उसको समझना होता है, तो समझने के लिए एक समरी शीट बनाई जाती है। समरी शीट बनाने के लिए क्या होता है, डिपार्टमेंट कौन सा है, किस सेक्शन का है, स्टडी नंबर क्या है, शीट नंबर क्या है, देन ऑपरेशन मेंशन होते हैं, ठीक है, मटेरियल नंबर, प्लांट या मशीन नंबर, फैकल्टी कौन सी है, टूल या गेजेस कौन से हैं, तो सभी चीज़ों के नंबर या जो भी डिस्क्रिप्शन है सभी इसमें होता है। देन प्रोडक्ट या सर्विस का जो भी नंबर्स हैं, कौन सा है, नाम जो होगा, देन ड्राइंग नंबर या कितनी क्वांटिटी में बनाया है, मटेरियल कौन सा है, वर्किंग कंडीशन क्या है, ठीक है, ऑपरेटिव या वॉच नंबर क्या है, और यहाँ पे क्या होगा, स्टडी नंबर क्या है, शीट नंबर क्या है, डाई डेट क्या है, ठीक है, टाइम ऑन ऑफ क्या है, इलिप्स टाइम क्या है, चेक टाइम क्या है, कब चेक किया है, नेट टाइम क्या कितना लगा है, ऑब्जर्व टाइम जो रहेगा उसको कितना है, U N A C C time कितना है, U T A S percentage क्या है, स्टडी किसने किसने करी है, चेकिंग किसने किया है। तो ये जो क्या होता है, यानी कि स्केच किया जाता है उन्हें रिवर्स साइड पे, यानी कि बी टी तो बेसिक टाइम है, F is the frequency of occurrence कितना रहेगा, ओ बी एस यानी कि नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस क्या होंगी, यानी कि कितनी ऑब्जर्वेशंस ली जाती हैं। तो इन सब चीज़ों को स्केच किया, किया जाता है, यानी कि नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितना टाइम लगेगा, ठीक है। तो ये सभी चीज़ों को एक तरीके से एक समरी बनाई जाती है। तो ये था डिस्कशन, आई थिंक आपको हेल्पफुल लगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है शेयर जरूर करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, पूरा कंप्लीट जो भी जो भी चैप्टर है इसको पार्ट्स में डिस्कस कर लेंगे। तो नेक्स्ट हम stop watch time study procedure discuss करेंगे, कैसे प्रोसीजर को फॉलो किया जाता है। अगर वीडियो अच्छी लगी शेयर कर लेना। मिलेंगे एक और बेहतरीन वीडियो के साथ में। Have a nice day.